हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम। कैसे हो दोस्तों आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। प्रार्थना करूँगी ईश्वर से कि आपको हमेशा खुश रखें। देखिए, आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि इस नवरात्रि आपकी कौन सी इच्छा बहुत जल्द पूरी होने वाली है, आखिर क्या है ऐसा जो आपको इस नवरात्रि पर मिलने वाला है, माता रानी की कृपा आप पर होने वाली है। तो वीडियो की शुरुआत करेंगे। वीडियो प्लीज़ पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट सेक्शन में जय माता दी लिखें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, साथ ही वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो देखिए, स्क्रीन पर आपको दो मोदक दिखाई दे रहे होंगे। फर्स्ट नंबर पे व्हाइट कलर का और सेकंड नंबर पे गोल्ड कलर का है। तो इन दोनों में से फर्स्ट और सेकंड में से कोई एक मोदक आप चूज कर लीजिए। उसके बाद देखेंगे कि नवरात्र में आपकी कौन सी इच्छा पूरी होने वाली है, माता रानी आपको कौन सा आशीर्वाद देने वाली है, बहुत जल्द कौन सी खुशखबरी आपको मिलने वाली है और नवरात्रि के दिन आखिर आपके लिए कैसे रहने वाले हैं, क्या कुछ होने वाला है नवरात्रि के दिनों में, किस तरह से आप प्रिपेयर रहेंगे नवरात्र के लिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की। नंबर वन जिस किसी ने भी चूज़ करा है, देख लेते हैं नवरात्र के दिन आपके लिए कैसे रहेंगे, कौन सी इच्छा आपकी पूरी होने वाली है, क्या कुछ होने वाला है। तो मित्रों के साथ करीबी रिश्ता आपका होने वाला है, बहुत क्लोज होने वाले हैं। कुछ पर्सनली चर्चा आप मित्रों के साथ कर सकते हैं। काफ़ी हद तक आपको रिलैक्स फील होगा नवरात्र के दिनों में। व्यक्तिगत समस्याओं का समाधान भी आपको नवरात्र के दिनों में मिलेगा। संयम और विश्वास भी आपका बढ़ने वाला है। परिवार के लोगों के द्वारा आपके साथ परिचय बढ़ाने की कोशिश की जा सकती है। किसी व्यक्ति के साथ किस हद तक संबंध रखने हैं, बस इस बात का आपको ध्यान रखना है। बहुत ज़्यादा किसी के साथ फ्रेंडली नहीं होना है, बहुत ज़्यादा किसी से बातचीत करके अपने सम्मान को खोना नहीं है, ठीक है। व्यक्तिगत जीवन में कुछ बदलाव आएंगे, कुछ कठिनाई भी होगी, जिससे आप अपना नज़रिया बदलते हैं तो स्वभाव में भी नज़रिया बदलेगा, तो स्वभाव में भी लचीलापन आएगा, वो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। तो सबसे पहले आपको पॉजिटिव होना है। पॉजिटिव होंगे तो आपका नज़रिया पॉजिटिव होगा, तो आपका ऑटोमेटिक जो स्वभाव है वो पॉजिटिव होता जाएगा, ठीक है। तो आपको सबसे पहले तो नवरात्र के दिनों में जितना हो सके झूठ बोलने से बचना है, किसी के लिए गलत सोचने से बचना है, किसी की निंदा करने से बचना है। सबसे ज़्यादा आपको पॉजिटिव रहना है। अगर आपकी कोई चिंता दूर होने वाली है तो दोस्तों पैसों से संबंधित आपकी चिंता दूर होती हुई नज़र आ रही है। कोई खुशखबरी अगर आपको मिलने वाली है तो किसी व्यक्ति की मदद से आपके जीवन में कोई खुशखबरी आ सकती है। परिवार के लोगों को भी वो खुशखबरी सुनकर जो परिवार का माहौल है वो पूरी तरह से चेंज हो जाएगा। मानसिक रूप से आप भी थोड़ा रिलैक्स फील करेंगे उस खुशखबरी को सुनने के बाद। कोई समस्या है जो सॉल्व होने वाली है, आपकी जो प्रॉब्लम है जो बहुत दिनों से बनी हुई थी वो कहीं ना कहीं सॉल्व होने वाली है। तो बहुत अच्छा समय है आपका, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। इस समय का सदुपयोग करते हुए।
जीवन में आपको आगे बढ़ना है। साथ ही यह भी ध्यान रखें कि नवरात्र में माता रानी की पूरी कृपा आप पर बनी रहेगी। बिल्कुल टेंशन ना ले, बस माता रानी को जो पसंद नहीं है वो ना करें। मतलब जैसे कि आप सबसे पहले तो अपने आप को पॉजिटिव रखने की कोशिश करें, गलत मंशा मन में किसी के लिए नहीं आनी चाहिए, किसी का दिल नहीं दुखाना है, खासतौर पर लेडीज़ों का अपमान करने से आपको बचना है। करियर के लिए जो भी योजनाएँ आप अभी तक बना रहे थे, अब वो आपको अमल में आती हुई दिखाई देगी, मतलब कि अब वो योजनाएँ सफल होती हुई दिखाई देगी। किसी भी व्यक्ति के साथ बस इस बात की चर्चा ना करें कि आखिर आपके दिमाग में क्या चल रहा है। व्यक्तिगत समस्याओं में कई पैसों के ज़रिए आपकी हल भी हो जाएगी। इस बात का भी आपको एहसास होगा कि हाँ, इनकम के सोर्स आपके बढ़ने लग गए हैं, काम पर भी आप बहुत ज़्यादा ध्यान देने लग जाएंगे। जिन बातों के कारण आपको आनंद मिलेगा उनके लिए फोकस आपका बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। आर्थिक पक्ष आपका मजबूत होगा, प्रयत्न में तुरंत आपको सफलता मिलेगी। आपके द्वारा बनाई गई योजनाओं में अचानक से बहुत बड़ा बदलाव आएगा। किसी व्यक्ति के द्वारा बोली गई कुछ बातें जिसकी वजह से आपकी आंखों पे से पर्दा हटेगा, कहीं ना कहीं आपको अपने करियर से कुछ हिंट मिलेगी, कुछ बातें, कुछ कड़वी बातें लोगों की आपके सामने होगी, जिससे आपके माइंड को एक, एक एनर्जी, एक क्लू मिलेगा, जिससे आपके अंदर उत्साह जागृत होगा अपने करियर को नई दिशा का। ठीक है, लोगों के मन में आपके प्रति कटुता क्यों बनी हुई है, इस बात पर अवलोकन करने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। परिवार के लोगों के साथ बस विवाद करने से बचे, खासतौर पर महिलाओं का सम्मान करें, महिलाओं से विवाद करने से बचना, बहस करने से बचना है। जितना हो सके माता रानी की सेवा में नौ दिनों को नौ दिनों में लग जाइए, क्योंकि जितना आप माँ की सेवा करेंगे, जितना माता रानी की कृपा आप पर बनी रहेगी, उतना आपके जीवन में अच्छा होता जाएगा। तो माता रानी की कृपा बहुत ज़रूरी है दोस्तों। माता रानी की कृपा के लिए आपको रोज़ डेली माता रानी की पूजा अच्छे से करनी चाहिए। सेकंड नंबर व्हील की अगर बात करें तो देख लेते हैं भाई माता रानी आपको क्या देकर जाएगी नवरात्रि में, आपकी कौन सी इच्छा पूरी होगी। समझ लेते हैं नवरात्रि के दिन आपके लिए कैसे रहेंगे। तो जीवन में सुधार आने वाला है, किसी एक ही बात पर फोकस ना करें तो आपके लिए अच्छा होगा। बहुत ज़्यादा किसी एक बात को आप पकड़ लेते हैं तो उसको छोड़ते नहीं, बिल्कुल रबड़ की तरह खींचते हैं। अगर कोई बात आपको चुभ रही है, मन में अगर किसी ने कुछ बोल दिया है और एकदम से आपने टेंशन ले लिया, बहुत ज़्यादा टेंशन ले लिया और खींच रहे हैं, बिल्कुल उस बात को खींच रहे हैं, जो बातें आपको परेशान कर रही है, जिन बातों से आपका दिल दुख रहा है, जो मानसिक शांति भंग कर रही है, ऐसी बातों को अवॉइड करने की कोशिश करें, अपना दिमाग कहीं और लगाने की कोशिश करें। जब तक ये आदत आपके अंदर नहीं आएगी तब तक आप परेशान ही रहेंगे। हर एक बात के बारे में बहुत ज़्यादा विचार करना, अपनी कार्य क्षमता को कम करने के बराबर है। मन में उत्पन्न होने वाला हर एक प्रश्न आपको फिर बेचैन करेगा, फिर आप अच्छा नहीं सोच पाएंगे, फिर आप नेगेटिविटी की तरफ बढ़ते हुए जाएंगे। भविष्य से संबंधित चिंता भी आपको कुछ दिनों के लिए छोड़ देनी चाहिए। एटलीस्ट नौ दिनों के लिए तो आपको ये चिंताएं बिल्कुल छोड़ देनी चाहिए, आपको बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। पैसों से संबंधित समस्या का समाधान आपको नौ दिनों में प्राप्त हो जाएगा। बहुत बड़ी खुशखबरी आपको मिलेगी, कुछ इनकम के सोर्स आपको मिलेंगे, कुछ आइडियाज़ क्रिएट होंगे माइंड में। कहीं ना कहीं पैसों से संबंधित बहुत बड़ी प्रॉब्लम आपकी सोल्व होने वाली, लेकिन इस समस्या को जड़ से दूर करने के लिए आप क्या गलतियां कर रहे हैं उसका अवलोकन करें। कुछ अपने बिहेवियर को चेंज करना है, कुछ अपने माल की क्वालिटी को चेंज करना है, लोगों से बात करने का तरीका थोड़ा विनम्र रखना होगा और किसी भी तरह का निर्णय लेते समय रिस्क ना लें। जरूरत पड़ने पर मित्रों से मदद मांग लें। कार्य करने के तरीके को थोड़ा बेहतर बनाएं। परिस्थितियां बदलेगी, जरूर बदलेगी। नौ दिनों में आपकी परिस्थितियां बदलेगी, लेकिन ये बदलाव सकारात्मक आपकी सोच से होंगे। आपको पॉजिटिव रहना होगा या आपके कर्मों के अनुसार तय होंगे। मन में आने वाले हर एक विचार और निर्णय को आप ठीक से परखने की कोशिश करें, पॉजिटिव रखें, पुरानी गलतियां फिर से ना हो इस बात का भी ध्यान रखें। अन्य लोगों के लिए उत्पन्न होने वाले क्रोध को काबू में रखने की कोशिश करें। अगर किसी के प्रति आपको बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है तो खुद को काबू में रखें। जब तक उनकी परिस्थिति आप ठीक से नहीं समझ सकते तब तक उनके लिए आप व्यक्तिगत राय देने से परहेज करें, ठीक है। अगर आपको कुछ बुरा लगा, किसी ने कुछ बोला है तो ठीक है, उसके पीछे की उसकी जगह खड़े होकर के सोचिए कि वो आखिर कहना क्या चाहता है। अगर आपको बुरा लग रहा है तो थोड़ा रिलैक्स होकर के फिर सोचिए। जिद की वजह से करीबी लोगों को दुख हो सकता है। क्रोध और अहंकार काबू में रखने की कोशिश आपको करनी होगी। अपनी काबिलियत पर विश्वास रखना होगा। अन्य लोगों का विरोध आपके विश्वास को तोड़ रहा है और तोड़ेगा। खुद के काम पर ध्यान बनाए रखें। उतार चढ़ाव का सामना करने के लिए आप तैयार रहें। ज़िंदगी में जो उतार चढ़ाव होते हैं उससे आप बहुत ज़्यादा घबरा जाते हैं। कभी कोई प्रॉब्लम आ रही, कभी कोई प्रॉब्लम आ रही, तो टेंशन ना लें, ये चीज़ें होती रहती है लाइफ में, ठीक है। स्टॉक मार्केट से संबंधी बड़ा निर्णय लेने से पहले अपने क्षेत्र के लोगों के साथ चर्चा करें। परिवार के बुजुर्ग व्यक्ति से मिल रहे सुझाव पर ध्यान दें। आपके द्वारा हुई गलतियां सुधारने के लिए उनकी मदद आपको प्राप्त होगी। प्रॉपर्टी संबंधी लिया गया निर्णय लाभदायक होगा, लेकिन निर्णय लेते समय बेकार के लोगों की दखलंदाजी ना बढ़े, इस बात का ध्यान रखें। परिवार के लोगों के साथ विवाद करने से बचना होगा। जो बातें महत्वपूर्ण हैं केवल उन पर ध्यान रखें। बहुत जल्द आपकी परिस्थिति बदलने वाली और बहुत जल्द कुछ ऐसा होने वाला है आपकी लाइफ में जिसका आपको इंतजार था। करियर को एक नई दिशा मिलने वाली है माता रानी की कृपा से। माता रानी की कृपा तो आप पर होने वाली, क्योंकि माता रानी के बहुत बड़े भक्त हैं आप। और नवरात्र में अगर माता रानी का आशीर्वाद आपको नहीं मिलेगा तो फिर कब मिलेगा। जो भी इच्छा थी, जो इतने टाइम से आपने संजो के रखी थी अपने मन में कि माता रानी की कब नवरात्र आएगी और आप उनसे मांगेंगे, तो वो इच्छा बहुत जल्द आपकी पूरी होने वाली है।
और इसके साथ ही एक चीज़ और कह दें कि माता रानी की कृपा आपके ऊपर बारह ही महीने बनी रहती है। जब आपको क्रोध आता है तो थोड़ा सा शांत होने की कोशिश करिए, क्योंकि क्रोध आपकी नेगेटिविटी से माता रानी से आपका कनेक्शन जो है वो कट करता है। तो थोड़ा सा आपको क्रोध पर ध्यान देना होगा। अपने बिहेवियर में थोड़ा सा आपको कंट्रोल करना है, थोड़ा नॉर्मल रहने की कोशिश करिए, ज़्यादा गुस्सा नहीं करना है, विनम्र स्वभाव रखना, थोड़ा वाणी में मिठास लेकर के आइए, लोगों से बात करते समय अच्छी बातें करिए, उनसे अच्छे से पेश आइए। ठीक उसी तरीके से एक चीज़ और बता दें कि जब भी आप अपने जीवन में आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे तो कुछ रुकावटें ज़रूर आएगी, जीवन में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स ज़रूर आएगी, लेकिन उसके लिए हमें अच्छा सोचना है, हमें अच्छा बनना है, हमें अच्छा रहना है, सबसे अच्छे तरह से बिहेवियर। सुख में घमंड और दुख में धैर्य। कभी देखिए, सुख में अगर आप घमंड करेंगे तो ये आपके लिए दिक्कत दे सकता है, लेकिन दुख में अगर आप संयम नहीं रखेंगे तो ये भी आपके लिए दिक्कत दे सकता है। तो ये दो चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। तो वीडियो कैसी लगी, पसंद आई हो लाइक करें, कमेंट सेक्शन में जय माता दी, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव।